सिदार्दगर जनपुत में तेज हवा के जोंके के साथ आग इस कदर बढ़ रही है कि पांसी तहसी उश्वेत्र के खेसरहा ब्लॉक के ग्राम कोटिया में दर्जन से ज्याबा घर जल कर राख हो गए आग लगते ही गाओं के ग्रामीड घर छोड़ कर अपनी जान बचा कर भाग गए वही घर में रखा सामान सहित मोटरसाइकल साइकल अनाज कपड़े विजली के तार सब जल कर खाक हो गए यहां तक कि आग लगने के वजह से ग्रामीडों के खाने के लाले पड़ गए और रिष्टदार वे ग्राम प्रधान द्वारा उनके खाने के विवस्ता कराई जा रही अगर बात करें प्रिशासन की तो ग्रामीडों का आरोप है कि अभी तक कोई प्रिशासन का जम्मेदार व्यक्ति उनकी सुधले ने नहीं पहुँचा सिधारधंगर से दैनिक भासकर के लिए खुलामली सिद्धे की रेपॉर्ट प्रिशासन के कुछ नहीं मदल मिला है आप बताइए आपका नाम क्या है यह कौन सा गाओं है कैसे आग लगी है मेरा निलकुमान नाम है यह कोटिया देवरगावा है सिध्धान नगर तसील बांसी में पड़ता है जरुआ आगे से जो है मालूम है आगे के यहूं का जो कटा हुआ था उससे आगे से दूर से जलता हुआ आया लेकिन आधी इतना तेज था कि कोई कुछ नहीं कर पाया सब में बच्चियों को लेके किसी तरह जान बचा लिए हैं पचीछ शब्दी सानी तीस घर के आसपास में पूरा गाहों जल गया आधा गाहों जल गया पूरा है मेरे खुद नहीं गाड़ी अभी साल बर हुआ था लेकर तीन महिना जो चलाया था है कितनी गाड़ी जल चुका है और प्रसासन का कोई आया आपके पास सहाच चाले नहीं तो कैसे आप खापी रहे हैं काफी रहें बस ये रिस्तेदार लोग जो आ गए दे गए और पर्धान जी को छेल्प कर दिये बस इतना ही चल लाए आज आज